एंड़ वीडियोस में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत जैसा कि आप टाइटल में देख रहे हैं कि एक पैचान पत्र में एड्रेस बदलने के लिए फॉर्म नंबर आठ भरा जाए या आठ ए भरा जाए जिहां दोनों ही फॉर्म एड्रेस बदलने के लिए उपयोग में लिए जाते हैं फॉर्म नंबर आठ एड्रेस के अन्या जो पहचान पत्र की जो डिटेल से नाम फादर नेम रिलेटिव नेम इसके लावा जेंडर इत्यादी सुधाएं भी बदलने के काम आता है लेकिन फॉर्म नंबर आठ से भी एड्रेस बदला जाता है ठीक वैसा ही एसे भी एड्रेस बदला जाता है अब फॉर्म नंबर आठ भरा जाए यह फॉर्म नंबर आठ है बरा जाए यह हाज हम इस वीडो के माद्यम से जानेंगे कि किस परिस्थिति में कौन सा फॉर्म बढ़ना चाहिए आखिर दोनों फॉर्म से क्या डिफरेंस है और हमें कौन सा फॉर्म बरें ताकि वो स्विकार हो हमने कई बार फॉर्म आठ है या आठ बरा होगा एड्रेस बदलने के लिए लेकिन वो खारिच कर दिया जाता है तो आज हम एक क्यों सा फॉर्म बढ़ना चाहिए ताकि आपका इपिक कार्ड का अद्रेस बदल सके और वो आपका आविधन सुविकार किया जा सके तो आईए हम देखते हैं डेमो आई एम से समझते हैं कि किन प्रकार से फॉर्म नंबर आठ और आठ है में क्या डिफ्रेंस है हमें कब चाहिए और कब आर्ट ए बढ़ना चाहिए तो एक डेमो समझते हैं कि माली जीए ये आपका एक गाउं है या एक कोलोनी है या एक वार्ड है जहां पे आप रहते हैं निर्मा चक नमावली में या मद्दाता पैचान पत्र या निर्वाचन विभाग इसे एक भाग मानता है जी हां इसे एक भाग मना जाता है एक भाग में कई सारे अनुभाग होते हैं यानि कि आप एक गाउं की भी बात करें तो आप महां पे देखेंगे कि छोटे-छोटे से जो है अनुभाग मोले होते हैं तो निर्मा चक नमावली या पचान पत्र विभाग इसको अनुभाग मानता है अब मान लीझिए करिए आपका घर जो है वह इस जगह पे है यहां पे आपका घर है और यह यहां पे जो है आपका पड़ जो वोटिंग सेंटर है स्कूल है आपको जहां पर वोट डालते हैं ठीके या पर गाउँ हो गया याlor जो ब्लेक आउट टाइन है यह पूरा भाग है पार्ट है आपका गाउं है आपकी लोकेलिटी है आपका नगर है ठीक है जो ग्रिन कलर से दिकदशा है गया है यह छोटे छोटे गलियां है या महलें है इने निर्वाच अनुभाग के नाम से जानता है अब हुआ क्या है कि एसिस्थिती है आपकी आपके पैचान पत्र में देखा कि मैं जिस लोकेलिटी में रेता हूँ अब आपकी लोकेलिटी क्या है गाउं बहुत बड़ा होता है पुरे गाउं के नाम से तो आपके मकान को ढूंड नहीं सकते हैं आपकी लोकेलिटी है आपकी छोटी सी परीदी यानि कि ये इस परीदी में आप रहते हैं यानि कि इस परीदी में एक गलिया होंगी कुछ महले का नाम होगा ठीक है तो आपने अपने पेचान पत्र में देखा कि मेरे पेचान पत्र में मेरे पास की लोकेलिटी का नाम नहीं जाता है तो अब आप आप चाहते हैं कि मुझे स्कूल के नाम की से कोई मतलब नहीं है मैं उसे बदलाना चाता हूँ मैं टो ऐसा एड़ुर्स मेरे पैचानदर्पतर में सेट करवाना चाहता हो जिससे की मेरे मेरे घर को आसानी से ढूंडा जा सके या मेरी लोकलिटर के आसपास का हो तो ऐसी इस्तिती में आपको form number 8 भरना है जी हाँ आप ये वो इस्तिती है जब आप ना तो कहीं से इस्थानांत्रित होकर आए हैं आप यहीं रहते हैं लेकिन आप अपना address बदलाना चाते हैं मात्र आप अपना address बदलाना चाते हैं form number 8 से आपका जो polling booth है उसमें किसी भी प्रकार का परिवर्तन नहीं होगा आपका vote हमेशा यहीं डलेगा मात्र आपका address चेंज होगा जी हाँ ये वो इस्तिती है पहली इस्तिती जिसमें आपके जो polling booth है वो नहीं बदलेगा आपका जो ये जो फस्ति सिच्वेशन है इसमें आपने मात्र address में परिवर्तन किया है आपको लगा मैं मेरी लोकेलिटी का address करवाना चाता हूँ मेरे गली का नाम डलवाना चाता हूँ मेरे मोहले का नाम नहीं होगा अब हम समझते हैं दूसरी सिच्वेशन मान लीजिए अब आप जो है अपने उस गाउं को छोड़कर किसी अन्य गाउं में शिप्ट हो गए हैं आप दूसरे गाउं में आ गए हैं है ना अब इसमें एक सिच्वेशन ये पढ़ती है कि जैसे मान लीजिए यहां पर भी बहुत सारे अनुभाग होंगे क्योंकि दूसरा गाउं है तो यह गाउं भी एक पार्ट है निर्वाचन उभाग के लिए तो यह दूसरा गाउं भी एक भाग है और जो छोटे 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 सेक्शन देख रहे हैं यह उनके लिए पॉलिंग बूत होगा तो अब आपका पॉलिंग बूत पड़ता है साब यहां पर ठीक है अब आप क्या किया है आपने दूसरी जो सिच्वेशन है आपकी आपकी इस दूसरी सिच्वेशन में आपने क्या किया है अपना इस्थाना अंतरन यह जो दूसरी सिच्वेशन है form number 8A form number 8A भरते ही आपका जो polling booth है वो बदल जाएगा जी हाँ पहले आप यहाँ boat डालते थे अब आपका voting center बदल कर हो जाएगा दूसरा वाला ये वाला आपका voting center बदल कर हो जाएगा अब आपका voting center हो जाएगा ये वाला जी हाँ तो ऐसे इस्तिति में आपको बढ़ना है 8A अर्थात आप एक गाउं से छोड़कर दूसरे गाउं आ गए है या आप ऐसे दाइरे में आ गए हैं जहाँ पर दूसरा polling station area लगता है जहाँ पर दूसरा polling booth है दूसरा इस्कूल है वहाँ पर आपका vote लगेगा तो फिर आपको form number 8A बरना होगा अब इसमें भी एक शर्त है ये दोनों गाउं दोनों जो इस्थानांधरन आपने किये हैं दोनों जो जगह आपने बदली हैं इसमें एक नियम ये है कि ये पूरा area एक ही विधान सबा शेतर का होना चाहिए मान लीजिये एजुम करिए कि ये एक शहर है पूरा बड़ा जो मैंने outline मनाई है ये पूरा एक बड़ा शहर है ये पूरी एक विधान सबा है जैसे ही अगर आप विधान सबा चेंज कर देंगे मान लीजिये आप किसी दूसरी विधान सबा में चले गए अब विधान सबा से मतब समझे मान लीजिये आप जैपूर की बात करें तो ये जो पहली विधान सबा थी ये है जैपूर का मानसरोवर ये जैपूर का मानसरोवर ब्लोक वन और यह जपुर का मांसरोवर ब्लॉक 2 आप मांसरोवर के मांसरोवर में इदर से उदर शिप्ट हुए हैं तब आपको form number 8 या 8 आप भरेंगे वो depend करता है अगर आपका स्कूल अगर चेंज होगा तो form number 8 एक साहिता से आपका स्कूल चेंज कर दिया जाएगा form number 8 में स्कूल चेंज नहीं होगा form number 8 में आपका स्कूल वही रहेगा लेकिन form number 8 A की स्तिती में आपका स्कूल चेंज हो सकता है तीके अब यह जो दूसरी यह जो अलग है यह विदान सभाई अलग है तो यहाँ पर आपको ना तो 8 भरना है नहीं आठ एबर नहीं आपके दोनों ही फॉम आपके रिजेक्ट मार दे जाएंगे अब क्या क्या कहना चाराओं में यह पूरा जो है आपका मानसुरोवर है जो बड़ी आउटलाइन है यह है आपको मानसुरोवर अब यह जो दूसरा आप जो प्लोट देख रहे हैं आप जो तीसरा खंड देख रहे हैं यह तीसरा खंड आपका टॉंक माली जे आप जेपूर से निकल कर आ गए हैं टॉंक मूंदी जेपूर जोदपूर कोटा या अन्य कोई सबी भारत यह किसी भी से में आप रहे जाकर रहने लगे हैं तो फिर आपको यहां पर इस पहले वाले विस्थान से नाम कटवाना होगा और आपको यहां पर नाम जुड़वाना होगा तो यहां पर आपको ना तो आठ बरना है ना ही आठ ए बरना है तो यहने की कहने का तात्पर यह है कि form नंबर आठ और आठ एक ही विधान सबागे होने चाहिए आठ कब बरा जाएगा जब आप अपनी लोकेलिटी ही बदलाना चाहते हैं आठ नंबर से आपका polling booth नहीं बदलेगा वही polling booth रहेगा आठ एक अब बरा जाएगा जब आप एक जगह से इस्तानानते तो अगर दूसी जगह पे आ गए है आपने यहां का address लिखा है इस address के अदार पे आपका हो सकता है polling booth आपका बदल दिया जाए तो ऐसी इस्तिती में आपको form नंबर आठ ए बरा जाना है शर्त यह है कि आपकी विधान सभाशेत्र वही होना चाहिए अगर आपने ऐसे जगह पे मकान बना लिया है जो उस विधान सभाशेत्र का नहीं है तो फिर आपका ना तो आठ ए पास किया जाएगा नहीं आठ पास किया जाएगा आपके दोनों form reject कर दिये जाएंगे आपको इस स्थिति में क्या करना है फिर तो आपको नया नाम जुडाना होगा इस स्थिति यहां से नाम कटवाना होगा और यहां पे आपको नाम जुडवाना होगा टो आएए वोटर हे थल प्लैने की सहता से देखते हैं कि इस प्रकार से भरा जाता है तो पर चलते हैं currently का KAR ऑफिचल लोगो जो हीए है जा आत देख रहें यह ऋफिचल लोगों है अगर आपके मोबाईल में बोट ए depends नहीं तो आप Google Play Store के साहता से आसानी से Water Alpine App टाउलोड कर सकते हैं तो Water Alpine App जब आप Open करेंगे तो आपके सामने वैसे तो इस प्रकार का स्क्रीन आएगी इस स्क्रीन में आपको Skip Login Option काम लेना है जी आपको Login नहीं करना है और अगर आपने पहले से Water Alpine App काम मिली है तो आपको कुछ इस प्रकार की स्क्रीन आपको दिखाई देगी यहाँ पर हमें Form No.8 है बढ़ना है तो Water Registration जो ऑप्षन दिया में है इस Water Registration ऑप्षन की साहता से हमें अंदर Menu Open करने है यहाँ पर Form No.678 विविन प्रकार की Forms की सुची आपको दिखाई गई है Form No.8 है किस प्रकार भरा जाना है तो हमें Shifting Within Assembly Constituency वाला जो ऑप्षन है यहाँ Shifting Within Assembly Constituency Form No.8 है इस पर टेप करना होगा यहाँ आपको टेप करते हैं इस स्क्रीन पर आपको लेस्ट स्टार्ट करके आगे बढ़ जाना है यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है इपिक नंबर यस आई है Water ID नंबर इस पर आपको टेप रखना है और Next का बटन पर टेप कर देना है अब आपको टालना है Water ID नंबर से एक जिस भी आपको जिसका आपको एड्रेस चेंज करना है जिस भी Water ID करमांग में आपको वह उसका Water ID करमांग लिखना है Water ID करमांग सही लिखें अन्य था गलत Water ID करमांग लिखने पर गलत Water का जो है एड्रेस बदल सकता है या फिर आपको आवेदन खारी दो सकता है तो आप गलत वोटर आडी नंबर नहीं लिखें आप सही वोटर आडी नंबर लिखें वोटर आडी नंबर लिखने के बाद आपको फेच डिटेल बटन दिया हुआ है इस फेच डिटेल बटन पर आपको टैप करना है फेच डिटे डाले थे आपको verify कर लेना है कि क्या ये वही वो ट्राइडी नंबर है या ये वही नाम पते हैं जो जिनका आपको अपना address जिनका आपको बदलना है अगर आप ensure हैं कि हाँ ये सब कुछ वही है तो आपको next बटन पर टैप कर देना है उसके पाद आपको जो correction करना है आपको जो address आपको बदलना है वो सही address आपको यहाँ पर लिखना होगा तो हम यहाँ पर मकान संक्या डालेंगे मकान संक्या हम डाल रहे हैं हिंदी इंग्लिश का यहाँ पर है automatic transition हो जाता है उपर वाला section English का है नीचे वाले section में यह अपने आप हिंदी बाशा में automatic translate कर देगा यह इसी परकार की सुचन को आप बढ़ सकते हैं street यानि कि आप जिस locality में रहते हैं उस locality के आपको यहाँ पर गली मौले का नाम लिखना है तो मैं यहाँ पर अपने गली मौले का नाम लिखूंगा उसके बाद हिंदी वाले रूपांतरन आउटमेटिक कर देगा उसके बाद आपको लिखना है शहर का नाम जिस शहर में आप शिप्टों के आए हैं उस शहर का आपको नाम लिखना है तो यह मैं शिप्ट शहर का नाम लिख देता हूं हिंदी में यह अपने आप ट्रांस्पर ट्रांस्लेट कर देगा उसके बाद पोस्ट अपिस का आपको हिंदी में चाहिए अर्थात यह 30 कब आई इससे ठीक पहले आपने वोटर है प्लान अब किसा तह से फोर्म नमबर 6 बरा हो 7 बरा हो 8 और किसी प्रकार का आपने इसी एप से इसी मोबाइल से आपने अगर कोई पुराना फॉरम बरा है तो वही आपका mobile number यहाँ पर आ गया है जो कि नहीं आना चाहिए जो कि गलत है अब आपको क्या करना होगा इस सी से बचने के लिए आपको को ओ कर डाटा क्लिए करना होगा या फिर अगर बार-बार एप को इंस्टॉल अनिस्टॉल ना करना पड़े हमने एप का डाटा किलियर कर दिया है अब हम इसकी प्रेजिस्टेशन की सायता से इस डेज़बूर्ड पे आ गए हैं वापस हम वोटर रेजिस्टेशन जो आइकन हैस पे टेप करते हैं फोर्म नंबर 8 एपर टेप करते हैं लेट्स स्टाट पर टेप करते हैं जी देखिये पहले में और अपमें यह अंतर आया है कि अब आम से मुबाइल नंबर मांगे जा रहे हैं जी हाँ आपको इपिक संख्या के साथ वही मुबाइल नंबर अटेज़ करने हैं जो मददाता के वास्तों में हैं जी हाँ आपको ध्यान रखना होगा अगर आप बूत लेवल ओफिसर्स हैं या एक वोटर भी हैं तब को ध्यान रखना है कि पहले वाले मुबाइल नंबर को आपको हटाना होगा अन्य था उसी मुबाइल नंबर को सभी फोर्म के साथ जो जो भी आपने एक मुबाइल से फोर्म भरे हैं उस एक ही नंबर को सब के साथ जोड़ दिया जाएगा तो आपको डेटा किलियर करना होगा या फिर आपको एप्लिकेशन को अनिस्टॉल करके दुबारा से इंस्टॉल करना होगा उसका हमने एक सेप्रेट वीडियो बना रहा है जिसका डेस्क्रिप्चन में हम लिंक डाल देंगे या फिर आप हमारे चेनल पे आकर उसका वीडियो भी आप देख सकते हैं तो हम यहाँ पर mobile number को authenticate कराएंगे और आगे बढ़ेंगे mobile नम ने authenticate करवा लिया है अब आपसे वही option मांगे जा रहे हैं वापस से क्या आप एक voter ID रखते हैं हाँ हम एक voter ID रखते हैं next करेंगे आपको यहाँ पर voter ID number डालना है voter ID के बारे में बद्दा आय था मैंने voter ID करमा का आप सही डालें कहिए सा नहूं कि आपके किसी भी अंकर की गलती से किसी अन्य विक्ति का एड्रेस बदल जाए या आपका आविदन खरिश कर दिया जाए face detail बटन पर टेप करते हैं आपका record face कर लिया गया है अब हमें करना है process बटन पर टेप process बटन टेप करने के बाद आपको यहां पर एक screen खाई जाती है जिसमें यह आपको चेक करना है कि क्या data आपका ही है अगर आज इंशोर है आपको data आपका ही है तो आपको कर देना है next अब इस screen में जब हम details भरते वे आ रहे थे तो हम यहा आप मोबाइल नमबर जी हाँ अब मोबाइल नमबर आपके वो हैं जो आपने अभी authenticate करवाए हैं यह वो मोबाइल नमबर जो अब आपने authenticate करवाए हैं तो इस प्रकार से आपको मोबाइल नमबर आपको बार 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 बदलने हैं बदलने के लिए आपको मोबाइल का data case किलर करना होगा या पिर एप्लिकेशन को इंस्टॉल और अनिस्टॉल करना होगा तो हम इस डिटेल को भड़ते हैं हाउस नंबर यहां पे जो था हमने हाउस नंबर भड़ दिया है यह ऑटमेटिक टांसेटों के हिंदी में आ जाएगा या रिजिनल लेंग्वेज में आ जा इसनलेंग भड़ा में आपको इंग्लीश में लिकना है इसके बाद आप से प्लिक नमर बांगे जा रहे हैं तो आप नमर डाल दीजिए उसके बाद आप जो है अपने मॉबाइल मेंद्ध करा चुके हैं पहले ही तो आप यहां कर दीजिए नेक्स करने पे आप से फोटो म मेरा जो है जो एड्रेस बदलने वाला फोर्म है वो एकसेट कर दिया जाएगा ऐसा ना समझें आपको यहाँ पर एक सही फोटो लगाना है क्योंकि अब यही फोटो आपके वोटर एडिकार्ड के साथ अपडेट कर दिया जाएगा तो हम अप्लोड पिच्चर की बटन की साह साहिता से और अगर्य तो अगर्व आपने फोटो ले लेता हूं झालीजेए यह मैंने फोटो जो है मैं इपना फोटो लेता हूं झी से फोटो मुझे ढूंडना होगा फोटो we're लेता हूं हमने यहां पर फोटो सेट कर दिया है फोटो को मैं पहले ही के चुका हूँ कि आपको फोटो अच्छा दिखना चाहिए ऐसा नहों कि आप कुछ भी किसी भी अबजेक्ट का फोटो लगा दें क्योंकि फोटो आपके पचान पते के साथ अट कर दिया जाएगा तो अब आपका प्रिवी का प्रिवी आपको दिख मों चाहिए कि हमारा फोटो अटेज्य चुछा है यहां पर अमें इस स्कूर देरा है नेक्स्ट करने पर अब आपसे पूछा जा रहा है कि आपने जो address बदला है उस address बदलने का proof आपके attach करेंगे जी हाँ आपको proof attached करना होगा सबसे पहले आपको जो select your address proof वाला जो option है इस option पर आपको आपकर यहाँ से select करना होगा कि किस माध्यम से आप अपना address बदलना चाहते हैं तो जी यहा आप अपने राशन काड की साहता से उसको अप्लोड करूंगा वेरिफाय करूंगा तो अप्लोड करने के भी आपको यहां पर दो माधिम दिये गए हैं एक तो अप्लोड और एक डिजी लोकर अपने डिजी लोकर का account बना रखा है वहां mobile नमबर authenticate करवा रखेंगे तो आपका अप्लोड बटन है इस बटन पर टैप करके आप यहां पर डोकुमेंट लेंगे वहीं दोकुमेंट लने यह दो तरह के दिये खायं के मीर और गैलरी हम गैलरे में जाएंगे के साहता से हम डोकुमेंट को अटेज्च करेंगे तो यह म RBro कर टेज कर दिया है आपको एंशुर कर लेना है कि आपने बाले आवेद का नाम लिखना है और आप खुद एक वोटर रहें तो आपको यहां पर अपना नाम सेट करना है तो यहां पर हम अमना नाम लिख देते हैं जो की उसके राद आपको लिखना है पहले से आने कि आप जिस गाउं का आप बिलोंग कर रहे हैं जिस current city current location को आप बिलोंग कर रहे हैं वो आपको यहां पे लिख देनी हैं तो यह हमारी current location को लिख देते हैं उसके पश्चान आपको कर देना है सेक्शन और उसके पस्चाथ आपको नीचे वाला सेक्शन दिखाया जा रहा है करन्ट एड्रेस ओफ माई ओर्डनेर रेजिडेंट वेर आई वाज शिप्टेड यह जो स्टेट्मेंट है यह है कि अब आप जहां अपना पता चेंज करवाना चाहते हैं उस स्टेट्मेंट को उसके पस्चाथ आपको कर देना है कंफर्म कंफर्म करने पर आप एक आपको एक रिसिप्ट दी जाएगी आपको एक मैसेज दिया जाएगा इस मैसेज को बड़ी इंपोर्टेंस है इस मैसेज को आपको ऐसे ही ओके नहीं कर देना है आपको यहाँ पर ध्यान रखना है एक नंबर दिया जाता है जिसे कहते हैं reference ID इस reference ID को आपको note कर लेना है जी हाँ अगर आप एक BLO भी है जो BLO आप LPN पर आपकाम कर रहे हैं तो आपको इस नंबर को note कर लेना है इसकी साहिता से आप ये track कर पाएंगे कि ये form में नहीं बराएं अर्थाथ आप BLO नहीं बराएं क्योंकि जब आपकी गरूडा एप आपको इसको checklist है तो भेजा जाएगा तो आपको ज़्यदा सत्यापन करने की ज़रत नहीं है आपको उसके घर पर जाकर सत्यापन करने की ज़रत नहीं पड़ेगी क्योंकि form आप नहीं बरा है तो आप उसको checklist में आराम से पास कर देंगे लेकिन अगर ये जो reference नंबर है आपको आपकी गरूडा app में एक एसाद reference मिलता है जो कहीं अन्य application या किसी water ने direct बरा है तब आपको इस reference नंबर को जो है track करना होगा उसे घर पर जाना होगा कि क्या वास्तों में ये जो form नंबर 8A का आविदन आया है ये वेक्ति आप ही के भाग में रहता है ये नहीं रहता है तो इस तरह से आपको reference नंबर को note कर लेना है note करने के पस्चात आपको कर देना है इस message को ok अब आप वापस dashboard पे आ जाएंगे इस प्रकार आप form नंबर 8A आसाने से भढ़ सकते हैं तो इस प्रकार हमने इस पूरे वीडियो tutorial में जाना कि form नंबर 8A कब बरा जाता है आठ कब बरा जाता है और कब कौनता form बरना चाहिए तो आप बहुत ही समझदारी से समझकर form नंबर 8 और 8A को भरिए दोनों ही माद्यम से address बदले जाते हैं लेकिन आठ जब उस institute में बरा जाता है जब आप वहीं रहते हैं आप अपनी लोकेलिटी को ही चेंज करना चाहते हैं लोकेलिटी को बदलने से या form नंबर 8 को बदलने से आपका पॉलिंग बूत वही रहेगा उसमें बदलाव नहीं होगा लेकिन अगर आप 8A भरते हैं आपकी लोकेलिटी यानि का आपका निवास का स्थान इस प्रकार बदल दिया जाता है आपके द्वारा की उससे आपके पॉलिंग बूत पर भी प्रवाव परता है तो आपके हो सकता है कि आपके पॉलिंग स्टेशन को भी बदल दिया जाए तो इस प्रकार से आप आसाने से इस वीडियो टुटरिल की साहता से समझ कर देख बाल कर आप फोम नंबर आठ और आठ ए में अंतर समझ गए होंगे तो आप अपनी सुविदा अनुसर आठ या आठ ए फोम को भरिए थेंक यू